हाँ भाई खिलाड़ी बच्चों, क्या हाल? मस्त। <laughs> आगे तीस सेकंड की लालच में मुझे पता था कि भैया तुम्हें मैथ्स में कुछ ऐसा चाहिए कि साहब ऐसा कुछ दे दो कि मजा आ जाए, स्वाद आ जाए। लेकिन वाकई देखो मैथमेटिक्स में पहले भी कह चुका हूं कि मैथमेटिक्स जो गेम है ना वो ऑब्जर्वेशन का है। जब हम प्रैक्टिस करते हैं, मेहनत करते हैं और थोड़ी सी कई बार चीजें आपको कई बार चीजें ना जो ऐसी मिल जाती हैं कि यार हाँ इसमें ये चीज लगनी थी, या एक ऑब्जर्वेशन है, या चीजें कहीं ना कहीं आपके दिमाग में बार बार नए तरीके से एंटर होती हैं। तो जो shortcut कह लो या ऑब्जर्वेशन कह लो या चालाकी कह लो, वो यही है कि जब हम क्वेश्चंस को लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस करते हैं, तो कुछ फील हमें आती है। तो आइए इस क्वेश्चन को वाकई थर्टी सेकंड में कैसे करा जा सकता है। JEE Advanced का क्वेश्चन है और इससे मिलते जुलते दो चार क्वेश्चन इसी पैटर्न के आपके सामने और बताने की भरपूर कोशिश करूंगा मैं। आइए मुस्कुराते हुए देखते हैं चीजों को कि कैसे क्या सीन है। भैया अब मैं थोड़ा सा थ्योरी वोरी तो पढ़ाऊंगा आपको हल्की सी। अरे सर थ्योरी मत कराओ ना, उससे क्या होगा। ये लो आ जाओ, ये क्वेश्चन है, वही एडवांस वाला ही क्वेश्चन है। देखो कोई भी शॉर्ट, यार तुम मैथ्स वाले बच्चे हो, पहली बात तो मैथ्स के बच्चे हो तो थोड़ी सी क्या है ना, हाँ चीजें तो आपको एक थ्योरी बेस तो आनी चाहिए। तो मैं एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको बताने की कोशिश करता हूं कि आप जनरली, जनरली सेकंड थर्टी सेकंड कह लो या मैं कम समय में सॉल्व करने की अगर इसको कोशिश कर रहा हूं ना, तो उसका कारण यही है कि अल्टीमेटली हमें चार डिटर्मिनेंट सॉल्व करनी पड़ती है और चार डिटर्मिनेंट सॉल्व हम करना चाहते नहीं, क्योंकि कौन सॉल्व करेगा इतना यार। तो उसका एक बेस्ट तोड़ है अपने पास। इन जनरल आपके पास क्या होता है बेटा कि सर हमारे पास जो होता है वो होता है delta one which is equal to delta into x, ये एक सॉल्यूशन होता है। बिल्कुल पहले थ्योरी समझते हैं मुस्कुराते हुए। अब तुम आ तो गए ही हो तो वीडियो पूरा देख के जाओ, <laughs> ठीक है, आ तो गए हैं लालच में, लेकिन वीडियो पूरा देख के जाओ और वाकई जिस लालच के साथ आए हो वो कंप्लीट पूरी होगी, ये मेरा वादा है। बिल्कुल आप बिल्कुल डटे रहे लास्ट तक और देखते रहो गेम, ठीक है सर। ये यहां पर आ गया। सिमिलरली सर अपने पास डेल्टा टू होता है, डेल्टा इंटू वाई, और डेल्टा थ्री होता है डेल्टा इंटू जेड। यहां तक कोई दिक्कत नहीं साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। इन जनरल हमें delta one, delta two, delta three और डेल्टा चारों निकालने पड़ते हैं। फिर कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन पे आप बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं। जैसे, जैसे मैं आपसे यदि कहूं कि for unique solution, for unique solution, भैया यूनिक सोल्यूशन के लिए क्या होगा, तो आप अल्टीमेटली क्या करते हो यूनिक सोल्यूशन के लिए सर यहां पर जो हमारा डेल्टा है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, क्योंकि ये डेल्टा इसके नीचे चला जाएगा, ये भी नीचे चला जाएगा, ये भी नीचे चला जाएगा। इसको कई बार क्रैमर रूल भी कहते हैं हम लोग। क्लियर है कहानी? अरे सही है साहब। पहली कहानी। दूसरी कहानी, for infinite many solutions, for infinite solutions, Infinite solutions, infinite solutions के लिए आप क्या करते हो? मैथमेटिकली ऐसा करते हो कि सर डेल्टा वन को जीरो होना पड़ेगा, डेल्टा टू को जीरो होना पड़ेगा, डेल्टा थ्री को जीरो होना पड़ेगा और डेल्टा को भी जीरो होना पड़ेगा। मैं थोड़ी सी थ्योरी और तुम्हें सिखाना चाहूंगा, हल्का सा तुम्हारे दिमाग में चीज और बताना चाहूंगा महाराज। सर ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसा क्यों होता है बेटा? जैसे मान के चलो आपने क्या करा, यहां पर जीरो ले लिया, यहां पर भी जीरो ले लिया और ये है एक्स, हाँ जीरो ले लिया, यहां जीरो ले लिया और दिस इज व्हाट वाई, ये जीरो ले लिया, ये जीरो ले लिया और ये है जेड। ये वाला डब्बा एक्स का है, ये वाला डब्बा वाई का है, ये वाला डब्बा जेड का है। अब तुम एक्स वाई जेड की करोड़ों वैल्यू डालो, जो तुम्हारी इच्छा हो, पांच डाल दो, पंद्रह डाल दो, बीस डाल दो, वन वन भी इसको सेटिस्फाई कर रहा है, टू टू भी इसको सेटिस्फाई कर रहा है, अंडर रूट टू थ्री सिक्स भी इसको सेटिस्फाई कर रहा है, इसीलिए इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होते हैं। तो दिस इज द फंडा, हल्का सा फंडामेंटल चीज समझ लो आप। तीसरी और फाइनल बात कि भैया हम देखते हैं यूनिक सॉल्यूशन के लिए बात। अब तुम आ तो गए हो लालच में, लेकिन देख सीख सिखाने की बात कर रहा हूं यार, रटा नहीं रहा हूं तुम्हें, है ना, सिखाने की बात चल रही है। और क्योंकि सिखा रहे हैं तो भैया इस चीज का ख्याल आपको होना चाहिए। <laughs> ठीक है, मैं बच्चे बोल रहे हैं कि सर बकवास मत करो, काम की चीज बताओ। हाँ ठीक है, तो नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन के लिए क्या करते हो आप सर? नो सॉल्यूशन के लिए आ, आपका डेल्टा जीरो होना चाहिए एंड एटलीस्ट, एटलीस्ट कोई भी एक डेल्टा वन, डेल्टा टू और डेल्टा थ्री ये नॉन जीरो होना चाहिए। इससे आपको क्या मिलेगा? नो सॉल्यूशन। अब इसकी भी बहुत बहुत छोटी चीज है यार, कैसे? कोई भी डेल्टा वन आपने क्या नॉन जीरो ले लिया भैया, यहां पे ले लिया पांच, देखो ये ले लिया पांच विच इज इक्वल टू, और डेल्टा ले लिया जीरो और यहां पर एक्स की वैल्यू। अब तुम मुझे बताओ दुनिया में ऐसा कौन सा नंबर है कि जिसको मैं बक्स से जीरो के साथ मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आंसर पांच आ जाएगा? सर कोई भी नंबर नहीं है, इसीलिए तो नो सॉल्यूशन बोला है। तो भैया सिखाने की बात करते हैं, KotaMentrs भारत का सबसे प्यारा प्लेटफॉर्म जहां पर बेस्ट मेंटरशिप और बेस्ट सिखाने की बातें होती हैं। तो समझ में आ गया नो सॉल्यूशन। तो मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें ये तीनों बातें अब आप इनको विजुलाइज कर पा रहे हैं कि हाँ यार वाकई मजा आ गया, चीजों में स्वाद आ गया कि यूनिक सॉल्यूशन का मतलब क्या है, नो सॉल्यूशन का मतलब क्या है, और, और कौन सा था, हाँ इनफाइनाइट सॉल्यूशन का मतलब क्या है। चलो सर ये बढ़िया हो गया। अब आ जाओ, अब आ जाओ शॉर्ट ट्रिक की बात। अरे सर आपने तो यार सिखाई दिया हमें, हम तो चाहते ही नहीं थे कि आप सिखाओ यार, लेकिन आपने सर मना करते करते वो चीज बता ही दी। लेकिन ठीक है सर, कहीं ना कहीं बढ़िया है, कहीं ना कहीं मजेदार है। अब आते हैं कॉन्सेप्ट के पास, आ जाओ। ये तीनों बातें जैसे ही कंप्लीट हो गई, अब तुम्हारा कॉन्सेप्ट आपका वेट कर रहा है। सर क्या है वो कॉन्सेप्ट?
क्या है वो शॉर्ट ट्रिक भैया? ये तोड़, ये तोड़ बताना जरूरी था रे, क्योंकि इस तोड़ के बिना आप चीजों पे काम कर ही नहीं पाओगे। अच्छा ओके, ऐसा है क्या सर? ठीक है, तो सर यहां से, यहां से बेटा अपने पास जेड क्या आ जाएगा सर? जेड आ जाएगा डेल्टा थ्री अपॉन डेल्टा। कोई दिक्कत नहीं साहब, कोई दिक्कत वाली बात तो है ही नहीं। अब तीनों बातों पर हम सॉल्यूशन पहले ही कर चुके हैं। अब गौर से देखना मैंने क्या करा बेटा, इस सबको हटा देता हूं मैं, इन सबको हटा देता हूं, और आप तो सिर्फ गेम देखना बस अब, क्योंकि मैं बता चुका हूं तुम्हें। ये क्वेश्चन आपके सामने JEE Advanced का नॉर्मल तरीके से करेंगे तो मेरा शायद मैंने इसको सॉल्व किया था, फिर भी कम से कम पांच मिनट लगेंगे इसमें, और ज्यादा भी लग सकते हैं, अगर प्रैक्टिस अच्छी है तो ज्यादा भी जाएंगे, लेकिन वाकई वाकई इसको हम थर्टी सेकंड के अंदर कवर कर सकते हैं। उसका एक सबसे बेस्ट तोड़ क्या है बेटा, दो एक क्वेश्चन को सॉल्व करो एक्स और वाई को इन टर्म्स ऑफ जेड। तो ये तो बहुत आसान है, एक्स की वैल्यू यहां से ग्यारह माइनस अल्फा जेड, अरे बहुत बढ़िया सर, एक्स की वैल्यू ऊपर वाले में डाल दी तो ये आ गया y equal to this, x और वाई आ गया, इन दोनों वैल्यूओं को इसमें डाल दो तो टू एक्स, टू एक्स हो जाएगा बाईस माइनस का टू अल्फा इंटू जेड। गौर से बेटा मैं एक चीज लिख रहा हूं, मैं जेड को ऐसे लिखता हूं और टू को ऐसे लिखता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, इस चीज का विशेष ख्याल रहे आपको, राइट। चलो साहब, माइनस का थ्री वाई, माइनस का थ्री वाई, तो माइनस का three Z alpha minus one, right, और प्लस का बारह यहां पर और अपॉन टू, ये लो साहब, ओके, प्लस का आ गया beta Z which is equal to gamma. Sir lakh गुना अच्छा है चार डिटरमिनेंट सॉल्व करने से। थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि अरे यार ये तो बहुत चिकचिक है, बहुत नाटक है इसमें रे, नहीं है नाटक, नहीं है नाटक। अब देखो जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो भैया यहां से मुझे जेड की वैल्यू फाइंड करनी है। जेड की वैल्यू फाइंड करेंगे तो दो का मल्टीप्लाई हो गया चवालीस, फोर्टी फोर, माइनस का फोर अल्फा जेड माइनस का थ्री जेड अल्फा है ना, और प्लस का थ्री जेड और प्लस का बारह प्लस का two beta Z which is equal to gamma. कोई दिक्कत? टू गामा। मैं बहुत समझाने के लिए तुम्हें कर रहा हूं, बाकी का लिटरली अगेन मैं तुमसे कह रहा हूं प्रैक्टिस थोड़ी बढ़िया ना, अगर आपको system of linear equation solve करना आता है क्वेश्चन आसान है, अगर system of linear equation solve करना आता है तो क्वेश्चन वाकई आसान है। यस आ जाओ। तो सर यहां से आपको क्या करना है, जेड वाली चीजों को एक साथ उठा लो, तो यहां पर एक जेड है, यहां पर एक जेड है, यहां पर एक जेड है। तो सर मैंने क्या करा, बहुत चुपचाप से जेड उठा लिया। जेड उठाएंगे सर अपन यहां से, तो ये आ गया तीन और ये हो गया माइनस का सेवन अल्फा, ये लो साहब।
है ना, जेड कॉमन ले लिया, ठीक है, प्लस का बारह और चवालीस छप्पन, फिफ्टी सिक्स, ये लो साहब, ओके। उसके बाद ये हो गया टू बीटा, अच्छा टू बीटा यहां आ जाएगा जेड वाला, राइट, टू बीटा ये भी चला गया, which is equal to gamma. तो यहां से अगर तुम गौर से देखेंगे तो अपने पास जेड की जो वैल्यू आ रही है बेटा वो क्या आ रही है सर, हमारे पास यहां से जो जेड आ रहा है वो ये आ गया कि गामा माइनस का 56 अपॉन three plus two beta minus का सेवन अल्फा, ये लो साहब, ये आपका जेड आ गया। मैं फिर तुमसे कह रहा हूं कि चार डिटरमिनेंट सॉल्व करने से लाख गुना बेटर है ये सब करना, कोई बड़ी बात नहीं है। दो इक्वेशंस को सॉल्व करा, एक्स और वाई को in terms of Z, Z की एक्स और वाई की वैल्यू तीसरी वाली इक्वेशन में डाल दी तो जेड की वैल्यू आ गई। अब जो भी इसके आंसर हैं तुम्हारे हाथ में है सब कुछ। अब तो सामने वाले साहब एक ही चीज बोलो कि भाई अब तो तू ये बता पूछना क्या चाहता है, क्या तुझे यूनिक सॉल्यूशन चाहिए या तुझे इन्फिनाइट सॉल्यूशन चाहिए या तुझे नो सॉल्यूशन चाहिए। आ जाओ, जैसा कि ये क्वेश्चन कॉलम वाला क्वेश्चन है तो मैं यहां लिख देता हूं बेटा, हमारे पास जेड जो आ रहा है वो जेड क्या आ गया सर, जेड हमारे पास आ गया gamma minus fifty six upon three plus two beta minus seven alpha, three plus two beta minus का सेवन अल्फा। बहुत ज्यादा इस क्वेश्चन को आसान बनाने की कोशिश करिए। जैसे बेटा मान के चलो अब ये यूनिक सॉल्यूशन की बात कर रहा है, इस ऑप्शन में कहीं भी देखो सिस्टम हैज यूनिक सॉल्यूशन उसने बोला या नो सॉल्यूशन बोला है, है ना। एक सेकंड, हमने कहीं गलती कर दी, ये शायद टू गामा था यहां पर, तो ये टू गामा हो जाएगा, यस ठीक है, टू गामा, ओके ठीक है भाई। हाँ पहले ऑप्शन की बात करते हैं यूनिक सॉल्यूशन के लिए। आपके पास एक्चुअल में था क्या, डेल्टा थ्री अपॉन डेल्टा, समझना थोड़ी नई चीज है। यूनिक सॉल्यूशन के लिए क्या चीजें थी आपके पास सर? यूनिक सॉल्यूशन की अगर बात करी जाए तो ये ऊपर वाला था नॉन जीरो, ये जीरो नहीं होना चाहिए यूनिक सॉल्यूशन के लिए, और नीचे वाला जीरो होना चाहिए। उल्टा बोल दिया मैंने, अरे यार। हाँ यूनिक सॉल्यूशन के लिए नीचे वाली चीज नॉन जीरो होनी चाहिए, याद है आपको, ऊपर वाले से हमें कोई लेना देना नहीं है, ऐसा ही कुछ था। नो सॉल्यूशन के लिए क्या था, इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए क्या था सर, ऊपर भी जीरो नीचे भी जीरो, क्योंकि डेल्टा भी जीरो था और डेल्टा थ्री भी जीरो था। अच्छा, और इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए कवर हो गया, नो सॉल्यूशन के लिए कवर हो गया, सारी चीजें आपके सामने कवर हो रही हैं।
क्या ये बात सही है? हाँ बात तो सही है। तो अब आप एक एक लाइन बोल दो। जैसे बात करते हैं बेटा, नीचे वाले को जीरो करेंगे अपन, तो नीचे वाले को जीरो करेंगे अगर इसको, इसको जैसे ही जीरो करोगे आप तो गौर से देखना यहां से कितना आ जाएगा, थ्री माइनस का seven alpha which is equal to two beta. तो यहां से बीटा की वैल्यू आ गई बेटा थ्री माइनस का सेवन अल्फा अपॉन टू, ये लो नीचे वाला जीरो हो गया, यानी आपका डेल्टा जीरो हो गया, डेल्टा जीरो एंड ये क्या है डेल्टा एक्चुअल में, और ये क्या है डेल्टा थ्री। तो गामा की वैल्यू क्लियरली मुझे अट्ठाईस दिख रही है। अब देखो क्या उसने बोला है, जैसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, ऑप्शन वाला क्वेश्चन है, देखते ही खत्म हो गया कायदे से देखा जाए तो। अरे सर बता दो एक बार यार, ये लो मैं नहीं बताऊंगा, अब तुम बताओ। सर यहां बीटा की वैल्यू क्या दी है उसने, यानी डेल्टा जीरो दिया है और गामा अट्ठाईस, दोनों जीरो जीरो दिए हैं उसने। क्या दिए हैं, गामा भी अट्ठाईस, यानी ऊपर वाली चीज भी जीरो, नीचे वाली चीज भी जीरो। अब बेटा जीरो पॉइंट जीरो कब होता है, जब इनफाइनाइट सॉल्यूशन होते हैं। कब होता है, जब इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस होते हैं। तो ये तो मजा आ गया सर, यानी पी जाएगा तीन के पास, ये तो क्लिक हो गया, पी जाएगा तीन के पास तो सी और डी तो ऐसे ही कट गए। अरे सही बात है यार, है ना, अरे बहुत बढ़िया। अच्छा सर दूसरे ऑप्शन पे आते हैं, दूसरे ऑप्शन पे आते हैं, दूसरे ऑप्शन पे आते हैं। बीटा जीरो है, यानी नीचे वाला पोर्शन जीरो है, नीचे वाला पोर्शन जीरो है, डेल्टा जीरो है और ऊपर वाला डेल्टा थ्री जीरो नहीं है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, इस पे आ जाओ। हाँ नीचे वाला भी जीरो नहीं है, नीचे वाला भी जीरो नहीं है और ऊपर वाला भी जीरो नहीं है। आर पे आते हैं बेटा, आर पे सुन लेना एक बात, नीचे वाला भी जीरो नहीं है, यानी आपका डेल्टा थ्री भी जीरो नहीं है और ये भी जीरो नहीं है। ये कब होता है, फॉर यूनिक सोल्यूशन। ये कब होता है, फॉर यूनिक सोल्यूशन। और उसने साथ साथ अल्फा के बारे में भी आपको बोला हुआ है। अच्छा तो कुल मिला के आपके दो ही ऑप्शन बच गई। अब आपको केवल आर चेक करना है, ये चेक करना है कि ये कहां जा रहा है। आर या तो एक पे जाएगा या पांच पे जाएगा। आर या तो एक पर जाएगा यूनिक सॉल्यूशन पे या पांच पे जाएगा, ये आपको बताना है। तो हमें क्लियरली समझ में आ रहा है कि अगर भैया डेल्टा भी नॉट इक्वल टू जीरो है और डेल्टा थ्री भी नॉट इक्वल टू जीरो है, तो मुझे कुछ तो कुछ, कुछ तो कुछ यहां पर जेड मिलेगा, एक, एक जेड की वैल्यू मिलेगी। और एक बार अगर मुझे जेड की वैल्यू मिल गई और अल्फा उसने दे ही रखा है, तो this system has unique solution. तो clearly option A is correct, finish. थोड़ा एडवांस का क्वेश्चन था, लेकिन हाँ थोड़ा सा चकराने वाला है, इसलिए मैंने आपको बताया ये चीजें। अब आप दूसरा जो क्वेश्चन करोगे ना, वहां से आपको चीजें फटाफट समझ में आ जाएंगी कि हाँ भाई ये क्या कहना चाहते हैं। जैसे एक क्वेश्चन आपके सामने मेंस का है, इसमें चार डिटरमिनेंट सॉल्व करने से बेटर है आपने क्या करा, आपने क्या करा, इन दोनों को सॉल्व कर लिया, राइट, इन दोनों को सॉल्व कर लिया, यहां से x की वैल्यू निकाल ली, y की वैल्यू निकाल ली और x और y की वैल्यू क्वेश्चन नंबर फोर्थ इसमें डाल दी फोर्थ में, तो वहां से z की वैल्यू ये वाली आ रही है। इसने क्या बोला है, फॉर इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन, तो z हमारे पास क्या था, डेल्टा थ्री अपॉन डेल्टा। अब इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए क्या होना चाहिए, ऊपर वाली चीज भी जीरो और नीचे वाली चीज भी जीरो, यानी सर ये भी जीरो होना चाहिए और ये भी जीरो होना चाहिए। क्या बात सही है? हाँ सर, ऊपर वाला जीरो होगा तो सर अल्फा की वैल्यू आ जाएगी यहां से एक बटा तीन, ये लो बिल्कुल, और इसको जीरो करेंगे सर तो अल्फा की वैल्यू एक बटा तीन, तो ये हो गया सत्रह और एक अठारह, तो अठारह माइनस का फोर बीटा और माइनस का beta by three which is equal to zero, तो चार तीन बारह, thirteen beta by three which is equal to अठारह, तो यहां से थर्टीन बीटा की वैल्यू आ गई अपने पास अठारह तीन चौवन, ये लो थर्टीन बीटा की वैल्यू आ गई। पूछा क्या आपसे, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व अल्फा, तो ट्वेल्व अल्फा हो गया चार, थर्टीन बीटा की वैल्यू आ रही है चौवन, तो देखते ही देखते आंसर आ गया अट्ठावन। दिल से बताओ, चार डिटरमिनेंट सॉल्व करने से तो लाख गुना बेटर है, हमने कुछ नहीं करा, कुछ भी नहीं करा, सीधा थ्योरी पे खेले हम लोग। मजा आया कि नहीं आया? कुछ नहीं करा आपने। तो फिर मैं कह रहा हूं हमें किस पे खेलना है, जेड पे खेलना है, जेड पे खेलना है, इसलिए आपको ये याद रखना है डेल्टा थ्री अपॉन डेल्टा। फिर मैं कह रहा हूं फॉर यूनिक सोल्यूशन, ऊपर वाला भी नॉन जीरो, नीचे वाला भी non zero. For infinitely many solution, ऊपर वाला भी जीरो, नीचे वाला भी जीरो। फॉर यूनिक सोल्यूशन, नीचे वाला जीरो, ऊपर वाला नॉन जीरो। वही जो कंडीशन मैंने आपको बताई थी, ये चीजें अगर आपको याद रह गई ना तो ऐसे क्वेश्चंस को हम बहुत आसानी से तोड़ सकते हैं। इसमें चार डिटरमिनेंट सॉल्व करने से तो लाख गुना बेटर ये वाला है, राइट। एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूं, ये क्वेश्चन आपको ट्राई करना है। दो को सॉल्व करें, जेड की वैल्यू निकालो और इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन दिया है, ऊपर वाले को जीरो कर लेना, नीचे वाले को जीरो कर लेना, आंसर आपके सामने पड़ा होगा, तो इसको एक बार और ट्राई करें। तो उम्मीद करता हूं आपको स्वाद आया होगा। थोड़ी सी हाँ एकेडमिक चीजें ज्यादा हैं, जादू है, लेकिन जादू के लिए थोड़ा सा मेरे को सीखना पड़ेगा। और जैसा कि मैंने उम्मीद करी है और मैं उम्मीद करता हूं कि तुम मैथ्स के बच्चे हो तो सीखने में शायद भरोसा रखते होंगे, राइट, जो कि अपने आप में बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो ये आपको ट्राई करना है और कमेंट में जरूर बताना कि आप इसको ट्राई करके चार डिटरमिनेंट सॉल्व करने से बेटर है कि आप इस अप्रोच के थ्रू सॉल्व कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। ये चीज मैं जरूर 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 कमेंट में चेक करूंगा। आइए अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाएं, दिमाग के घोड़े दौड़ाएं और इसको बताओ भाई कि किस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, है ना। क्या वाकई आपका माइंड एक अलग लेवल पर चलता है? तो देखो मैंने बताया था ना कि यार ऑब्जर्वेशन का गेम है, mathematics is a game of observation. तो मैथ्स एक ब्यूटी है एक्चुअली देखा जाए तो, है ना, वही है। हाँ ठीक है, तो इस क्वेश्चन में मैं चाहता हूं कि आप इसमें अपना दिमाग लगाएं, अपना माइंड लगाएं, है ना, अपना दिमाग लगाएं भैया, ये लो, ठीक है। फिर मैं, हाँ अगर आपको लगता है वो चीज फिर लिख देता हूं। क्या करना है, z which is equal to जहां पर जो भी कुछ आएगा डेल्टा थ्री और डेल्टा, तो unique for infinite solution, for infinite solution मैं लिख देता हूं, थोड़ा सा आपको हिंट मिलेगी। इनफाइनाइट सॉल्यूशन, इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए डेल्टा भी जीरो और डेल्टा थ्री भी जीरो, यानी दोनों जीरो होने चाहिए। सेकंड है ना, unique solution, unique solution, unique solution के लिए डेल्टा जीरो होना चाहिए, ऊपर का डेल्टा थ्री पर नो कमेंट, नो कमेंट मतलब नॉन जीरो हो तो ज्यादा अच्छा है। Third, no solution, no solution के लिए क्या करोगे आप सर, डेल्टा थ्री जीरो होना चाहिए, है ना, एक सेकेंड, डेल्टा थ्री नॉन जीरो होना चाहिए एंड डेल्टा नो जीरो होना चाहिए, ये लो, यानी कि आपको ऐसा मिलना चाहिए कि पांच इक्वल टू जीरो इंटू कुछ इस टाइप का। तो मैंने डेल्टा थ्री को जीरो ले लिया, डेल्टा को जीरो ले लिया, ऐसा नॉन जीरो, राइट। ये आपको ट्राई करना है, ये तीन बातें आपको याद रखनी है और तीनों बातों से आपका काम सेट हो जाएगा। लाख गुना बेटर है डिटरमिनेंट को सॉल्व करना। थोड़ी सी सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन जो है ना, उसका गेम आपके माइंड में होना चाहिए। अगर उसकी आ, पकड़ अच्छी है, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करना अगर आपको आता है तो आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो, अन्यथा अन्यथा आप जो तरीका जानते हैं उसको भी फॉलो कर सकते हैं। तो कई बार ये एडवांस का क्वेश्चन था, एडवांस के क्वेश्चन में वो मुझे लगा कि उसमें सॉल्व, देखो कहता ना जब ऑथर क्वेश्चन देता है ना तो वो कहीं ना कहीं आपके लिए हिंट छोड़ता है। इस क्वेश्चन में देखो जब सॉल्व करने की बात आई ना तो उसने देखा कि भाई बच्चे से क्यों इतनी मेहनत करवाई जाए, उसने ऑलरेडी ये चीज आपको देखो सेटिस्फाइड ही दी है, यहां से एक्स की वैल्यू डायरेक्टली आ रही है, आपको सॉल्व करना ही नहीं है, ग्यारह माइनस अल्फा जेड, और इसको यहां डाल देंगे हाथों हाथ वाई मिल जाएगा। तो आप एक बताओ क्या वाकई ये तीस सेकंड से ज्यादा का है? है ही नहीं, मैं सच बता रहा हूं। तो जब भी ऐसा एडवांस का क्वेश्चन आए और एक बार जरूर इस टेक्निक से ट्राई करें, और अगर वीडियो पसंद आई हो और अगर स्वाद आया हो तो कमेंट जरूर करें, ताकि थोड़ा सा हमें भी एनर्जी मिले और आपके लिए कुछ बेहतरीन कुछ रिसर्च करके और भी नया लाया जा सके, राइट। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट कहानी में। जब तक के लिए मस्त रहें, व्यस्त रहें, ईमानदारी से अपना काम करते रहें, ठीक है भाई। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद, जय भारत। और एक बढ़िया वाली लाइन जो हमेशा मैं बोलता हूं वो जरूर चिपकाने का, एक दो तीन हल्ला बोल, ठीक है। थैंक यू, जय हिंद।